ये टी ओपी जी प्रोग्राम का दूसरा वीडियो है जिसमें मैं कुछ अपने पर्सनल थौट्स के बारे में बात करूंगा तो आज करल मैं क्या सोच रहा हूं कि in all situations normally हमें गुस्सा क्यों आता है ये मैंने इस पर एज जेनरल थोड़ा बहुत सोचा है तो जितना मुझे समझ में आया है वो है कि हमें गुस्ता तब आता है जब कोई सी सिटुएशन हमारे एकॉर्डिंग नहीं होती है जैसे कि कुछ हुआ और वो वैसा नहीं हुआ या फिर वो वैसा नहीं है जैसा कि हम उसको होना चाहते हैं तो जनरली मेरा रियक्शन क्या होता है कि मुझे गुस्ता आना स्टार्ट होता है अब एक एक्जामपल से अगर इसको समझने की कोशिश कुरा रहे हैं तो जैसे क्या हुआ हुआ मैंने अपने घर के बाहर एक पेंड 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 लिल लगवाया तो वो पेंड अब धीरे धीरे बड़ा धीरे बड़ा हो रहा है तो मुझे काफी अच्छा अच्छा कि मैंने जो पेंड लगवाया था अब वो बड़ा हो रहा है फिर क्या होता है कि वो बड़ा बड़ा होता है पर उसकी एक ब्रांच हमारे घर की तरफ आना स्टार्ट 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 हो जाती है तो तो वो तो पेड तो उसकी उसकी ब्रांच चाहे जिस तरफ जा जा एगी पर हमको वो चीद पसंद नहीं आती है तो हम क्या करते हैं हम पेड की हम क्या सब्सक्राव करना स्टार्ट पाने कर देंगे कि कि हे पेंड तू इस तरफ तरफ मत जा बल्कि तू उस तरफ जा इस तरफ अगर तू जा एगा तो मेरी दिवार तूट जाएगी हम पहले पेंड की पूजा करते हैं फिर हमको कोई बताता है कि अगर तुम इस भगवान नहीं या तूझ पूजा करो तो यह पेंड जैसा जैसा तुम चाहते हो बिल्कुल उसी तरह से काम करना इस्टार्ट कर Barbara कर देगा तुम्हारी मनों कामना पूरी कर देगा तो हम उसको करते हैं तब भी तब भी नहीं होता है तो हमको और ज्यादा गुसा आना स्टार्ट हो जाता है फिर हम क्या करते हैं फिर हम उतर आते उतर आते हैं आते हैं आते हैं वायलेंस दे कि यह पेर कैसे मेरी मर्जी के एकॉर्डी नहीं चलेगा हम क्या करते हैं हमने उठाई खुल हाड़ी पेर्ण की ब्रांच को खाक के रख दिया खुल मिला के क्या हुआ कि हमने पेर्ण को अपने एकॉर्डी चहला दिया अब इसी का दूसरा वह है या फिर इससे यह भी यह भी आप इंटर्प्रेट कर सकते हो कि मैं कह रहा हूं कि गुस्सा खराब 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 चीज है जबकि ऐसा नहीं है गुस्सा गुस्सा जरूरी होता है पर आप गुस्से पर हम गुस्से को किस तरह जरूरी है अब जैसे अब इसी को स्टैंडरिंग के उसमें अगर मैं करूं तो हम लोग मुझे क्या लगता था पहले कि अगर मैं हक लाया तो यह मेरे एकॉर्डिंग सही नहीं है तो मैं अपने अपने को होना चाहता हूं वैसा मैं नहीं हूं तो तो मुझे को एज यूजूर गुस्सा आता था यह होता था वह होता था ब्ला ब्ला तो मैं क्या करता था कि फिर मैं भगवान से प्रे करता था कि कि हे बगवान मैं आपको सो रुपए का पसा चढ़ाओंगा अगर यह सही हो जाए फिर उसके बाद एज आज आई सेड वह एलेंस स्टार्ट हुई तो मैंने अपने आपने आपको ही पनिश भी करा है कि मैं सही से नहीं बोल पा रहा हूं पर उसी गुस्य की जब परांगास्था वहां और ची जनकी यह तम क्या होता है कि ई आपको यह लगना स्टार्ट हो जाता की हमको यह ले ले स्टार्ट हो जाता है कि इस गुश्य वायदा नहीं है तो तो वो भी गुष्टे को चैनल करने का दूसरा तरीका है कि जो चीज आपके कंट्रोल में नहीं है अगर आप कंट्रोल करने की कोशिश करोगे तो हम सिर्फ अपने मन की मुश्किलों को बढ़ाते हैं हमको शांती कभी नहीं मिलेगी इस तरीके से तो और हां एक पर दक कोश्क कर तास्क तू ये मैं अपने धर के बाहर एक खुले प्लोट में बैठा हुँ में बैठा हुआ हुँ जहांसे एवरिवरीबडी इन इन माइ सोसाइटी कैन सी में इस देर में वीश्किलों का आउट तो इस उस्कित थी कोश्क तू झाल, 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 झाल